हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sleepy Classes में। तो आज के Pre-Mix में जो पांच क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे वो रहेंगे आपके Geography सेक्शन से, जो कि आपके prelims पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं, कंसेप्चुअल क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं, तो वही हम यहाँ पर भी आज कोशिश करेंगे आपके उसी तरीके के क्वेश्चंस को केटर करने की। तो बट उससे पहले जो हमारी Pre-Mix रिवीजन सीरीज चल रही है उसमें जो आपका सैटरडे का दिन था साइंस एंड टेक्नोलॉजी का, तो उस दिन आपसे तीन क्वेश्चंस पूछे गए थे। देख लेते हैं क्या क्या आंसर्स हैं उनके। तो पहले मैं आपको बताना था कौन कौन से पेयर्स करेक्टली मैच्ड हैं जिसमें आपको स्पेसशिप्स या फिर जो भी मिशन थे उनके नाम दिए गए हैं, किस चीज़ के लिए वो मिशन लॉन्च किए गए थे उन चीज़ों के नाम दिए गए थे। तो यहाँ पर आपकी सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है जी। वहीं बात करें सेकंड क्वेश्चन के बारे में, ऑब्जर्वेटरी बतानी थी आपको इन पांच स्टेटमेंट्स के आधार पर। तो यहाँ पर अरसीबो ऑब्जर्वेटरी के बारे में बात हो रही है, लास्ट ईयर आपके करंट अफेयर्स में भी था ये। थर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं आर थ्री। तो यहाँ पर आपको तीन रैंडम स्टेटमेंट्स दी गई थी, पूछा गया था इनमें से कौन कौन स्टेटमेंट्स आपकी करेक्ट हैं। तो यहाँ पर आपकी करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी थी, सिर्फ थर्ड स्टेटमेंट ही, ठीक है जी। तो ये जितने भी इसमें करेक्ट ऑप्शन जिसने दिया है, सबसे पहले अपनी ईमेल आईडी के साथ पोस्ट किया है, वहाँ पर उन्हें गिफ्ट वाउचर भेज दिया जा चुका है, विनर अनाउंस किया जा चुका है हमारी यूट्यूब कम्युनिटी पोस्ट और इंस्टाग्राम स्टोरीज में। तो आज का Pre-Mix शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ Geography का, कि यहाँ पर आपको कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं, आपको क्या बताना है कि इनमें से कौन कौन सी इनकरेक्ट हैं। चार कोड्स आपको प्रोवाइड किए गए हैं। पहले में देखते हैं, कह रहे हैं जो रॉक्स आपकी बनती हैं by the solidification on the cooling of molten magma, उसे हम कहते हैं इग्नियस रॉक्स। सेकंड में कह रहे हैं ग्रेनाइट आपका एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक है। थर्ड में कह रहे हैं बेसाल्ट के बारे में कि एग्जांपल है of the intrusive igneous rocks. और फोर्थ में कह रहे हैं कि जो आपका डेक्कन प्लेट्यू है वो बेसिकली बेसाल्ट रॉक्स से ही बना है। तो ये रही आपकी चार स्टेटमेंट्स। थोड़ा सोचिए, फैक्ट बेस्ड चीज़ें भी आपसे यहाँ पर पूछी गई हैं, कंसेप्चुअल चीज़ भी पूछी गई है, थोड़ा सोचिए इसके बारे में, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखिए पहली स्टेटमेंट में तो इग्नियस रॉक्स की जो बेसिक सी डेफिनेशन है वही यहाँ पर बताई गई है। जब आपका मॉल्टन मैग्मा कूल होता है उसी के आधार पर आपकी इग्नियस रॉक्स कहलाती हैं। जब आपकी वो वहाँ पर रॉक्स की फॉर्मेशन में आती है तो उसे इग्नियस रॉक्स हम कहते हैं। बट जो यहाँ सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट है। क्यों इनकरेक्ट है? इंटरचेंज कर दिए गए हैं यहाँ पर एग्जांपल्स। जो ग्रेनाइट है वो आपका इंट्रूसिव इग्नियस रॉक का एग्जांपल है और बेसाल्ट आपका एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक का एग्जांपल है। और फोर्थ में बिल्कुल करेक्टली बताया गया है। अगर आपको फोर्थ पॉइंट पता होता है कि डेक्कन प्लेट्यू आपका बेसाल्ट रॉक से बना है, अगर आपको ये चीज़ पता होती तो बहुत ईजिली बता सकते हैं कि यहाँ पर आपकी थर्ड स्टेटमेंट भी इनकरेक्ट है कि यहाँ पर इग्नियस इंट्रूसिव इग्नियस रॉक्स का कहा गया है बेसाल्ट के लिए, तो अगर वो डेक्कन प्लेट्यू आपका इस चीज़ से बना है तो कहीं ना कहीं वो आपका एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक्स का ही एग्जाम्पल होगा, ठीक है जी। तो यहाँ पर इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपसे पूछी गई थी, तो सेकंड और थर्ड आपकी इनकरेक्ट है, उसी के आधार पर ये ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। तो इस तरीके के जितने भी आपके कंसेप्चुअल लेवल या हम कह सकते हैं फैक्चुअल तरीके के क्वेश्चन रहते हैं वो पूछ लिए जाते हैं, जो कि बहुत ही सिंपल सिंपल चीज़ें रहती हैं जो कि हम अपने Geography में कवर करते हैं। तो इग्नियस का मतलब क्या है?
फायर रहता है इसका मतलब, ठीक है जी, लैटिन वर्ड है जिसका मतलब है फायर। तो मतलब कब तैयार होती हैं ये? जब आपका मॉल्टन मैग्मा की कूलिंग होती है, उसके बाद जो सॉलिडिफिकेशन होती है, उसके बाद जो आपकी रॉक्स बनती हैं उन्हें हम इग्नियस रॉक्स कहते हैं। तो बेसिकली कौन सी लोकेशन कहाँ पर वो मेल्ट जो आपका मैग्मा है वो कूल हो रहा है, उसी के आधार पर यहाँ पर डाइवर्सिफिकेशन कर दी गई है। दो कैटेगरीज में से डिवाइड कर दिया गया है, इग्नियस रॉक्स और दूसरा क्या है आपका एक्सट्रूसिव रॉक्स, ठीक है जी, इंट्रूसिव और एक्सट्रूसिव। तो बेसिकली इंट्रूसिव में क्या रहेगा कि जो अर्थ का क्रस्ट है उसी के अंदर आपका मैग्मा कूल डाउन हो रहा है, उसके चलते जो रॉक्स की फॉर्मेशन हो रही है उन्हें हम इंट्रूसिव कहेंगे, ठीक है जी। तो ग्रेनाइट इस तरीके का आपका एक एग्जाम्पल है। उसी के अलावा और कौन से हैं, ड्यूराइट हो गया, पेगमेटाइट हो गया, तो ये भी आपके एग्जाम्पल्स हैं इंट्रूसिव इग्नियस रॉक्स के। क्वेश्चन आपको इस तरीके से पूछा जा सकता है कि आपको कुछ रॉक्स के नाम दिए गए हों, बताइए जी इनमें से कौन कौन से आपके एक्सट्रूसिव है, कौन कौन से इंट्रूसिव इग्नियस रॉक्स हैं, ठीक है जी। वहीं बात करें एक्सट्रूसिव के बारे में, तो यहाँ पर जैसे कि हमने देखा कि जब आपका कब तैयार होगा, जब अर्थ के सरफेस पर आपका मैग्मा आ जाएगा, फिर उसके बाद वो कूल डाउन होगा, सॉलिडिफाई होगा, उसके बाद जो रॉक तैयार होगी उसे हम एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक कहते हैं, ठीक है जी। तो इसके भी एग्जाम्पल्स आपको यहाँ पर मेंशन कर दिए गए हैं, important exam point of view से इस तरीके के एग्जाम्पल्स। तो काफी सिंपल सा क्वेश्चन था, आई होप आपने इसको करेक्टली मार्क किया हो। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब सेकंड क्वेश्चन में आपको यहाँ तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं। कहा जा रहा है कि बताइए इनमें से कौन कौन सी यहाँ करेक्ट हैं। पहली स्टेटमेंट देखते हैं, कह रहे हैं जो इंसुलेशन रिसीव करता है अर्थ वो आपकी शॉर्ट वेव फॉर्म्स में होती है। सेकंड में कह रहे हैं कि जो earth after being heated itself, जब खुद वो हीट हो जाता है तो वो भी एनर्जी यहाँ पर रेडिएट करते हैं in the atmosphere in the long wave form. Third में कह रहे हैं जो आपका नॉर्दर्न इंडिया है ड्यूरिंग द समर सीजन, जो आपकी लोकल विंड्स हैं जिन्हें हम लू कहते हैं, they are the outcome of the convection process in the atmosphere. तो यहाँ आपको तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं, थोड़ा सोचिए इसके बारे में, कंसेप्चुअल एज वेल फैक्चुअल चीजें पूछी गई हैं। करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखिए यहाँ पर आपकी पहली दो स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं और उसी के आधार पर ए ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। किस तरीके से कि जब हम इंसोलेशन रिसीव करता है, ठीक है जी, जो इनकमिंग सोलर रेडिएशन होती है तो आपकी शॉर्ट वेवलेंथ की फॉर्म में होती है, ठीक है जी। जब वो आपकी आई, हम कह सकते हैं अर्थ के सरफेस ने उसे एब्जॉर्व किया उस इंसुलेशन को, कुछ हद तक उसे वापस भी भेजेंगे, रेडिएट भी करेंगे वापस। तो जब वो रेडिएट कर रहे होते हैं तो उस दौरान जो आपके ग्रीन हाउस गैसेस के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो उस आउटगोइंग रेडिएशन को वहाँ एब्जॉर्व कर देते हैं, जिसकी वजह से आपका ग्लोबल वार्मिंग का फंडा भी चलता है। बट कुछ कुछ आपकी एस्केप भी कर जाती हैं जो कि स्पेस में वापस जाती हैं। तो इस तरीके की जितनी भी आपकी ये बाहर निकलने वाली जो आउटगोइंग रेडिएशंस हैं वो आपकी लॉन्ग वेवलेंथ की फॉर्मेशन में रहते हैं, ठीक है जी। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इस तरीके के, तो और डिस्कस कर लें इसमें।
पहली बात तो कंसेप्चुअल नेचर का क्वेश्चन था, डिफिकल्टी लेवल हम मीडियम कह सकते हैं, कई बार हम ऐसे कॉन्सेप्ट्स मिस कर देते हैं। ठीक है जी, तो जैसे कि हमने बात कर दी, आती है शॉर्ट वेव फॉर्म में, जाती है लॉन्ग वेव फॉर्म में। और जो रही बात थर्ड स्टेटमेंट की कि जो लू के बारे में यहाँ पर बात हो रही थी, तो ये आपकी कन्वेक्शन प्रोसेस की वजह से नहीं है, ये आपकी एडवेक्शन प्रोसेस की वजह से है। ठीक है जी, ये जो प्रोसेस है इसका नाम है एडवेक्शन। क्या फ़र्क है, कन्वेक्शन में आपकी सर्कुलेशन होती है एक तरीके से एयर की। जैसे कि अगर हम बेसिक सा एग्जाम्पल समझने की कोशिश करें कि आपने समझ लीजिए एक पतीला ले लिया, उसमें थोड़ा पानी डाल दिया और उसको आपने गर्म करने शुरू कर दिया, तो उससे क्या होगा कि आपका जो नीचे बेस वाला पानी होगा वो धीरे धीरे आपका गर्म होता जाएगा, गर्म होता जाएगा, उसकी डेंसिटी कम होती जाएगी, फिर आपका ऊपर की तरफ को बढ़ता जाएगा और साइड से जो आपका ठंडा पानी होगा फिर वो आपका दोबारा वापस आएगा। तो इस तरीके से जो सर्कुलेशन चलती रहेगी यहाँ पर, ठीक है जी, उसे हम कन्वेक्शन की प्रोसेस करते हैं, वही आपके एटमॉस्फेयर में भी होती है। एडवेक्शन में क्या होगा कि एक तरीके से हॉरिजॉन्टल मूवमेंट रहेगी वहाँ पर, जो भी आपकी एयर रहेगी वहाँ पर उसकी हॉरिजॉन्टल मूवमेंट रहेगी और वही बेसिकली आपकी लू के लिए रिस्पॉन्सिबल भी है इंडिया में। ठीक है जी, लोकल विंड्स जो रहती है हमारी लू। तो आई होप आपने इसको करेक्टली मार्क किया हो और इस पूरे फंडे को भी समझ गए हो यहाँ पर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, थर्ड क्वेश्चन। अब यहाँ पर आपको कुछ पेयर्स दिए गए हैं, एक तरफ लिखा गया है स्टेट का नाम और दूसरी तरफ लिखा गया है एरिया का नाम। ठीक है जी, अब आपको क्या बताना है कि बताइए इन कौन इन पेयर्स में से कौन कौन से पेयर्स आपके करेक्ट हैं। चार पेयर्स हैं, बॉस्फोरस स्ट्रेट, बाब एल मंदेब स्ट्रेट कहा जा रहा है, गिब्राल्टर स्ट्रेट, फिर आपका पाक स्ट्रेट। तो ये चार ऑप्शंस हैं, आपको यहाँ पर अलग से यहाँ ऑप्शन दी दी गई हैं कि कौन कौन से एरियाज को ज्वाइन करता है। थोड़ा सोचिए इसके बारे में, फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखिए यहाँ पर आपके चारों के चारों पेयर्स बिल्कुल करेक्ट हैं और उसी के आधार पर डी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। तो बात करें सबसे पहले आपका जो बॉस्फोरस स्ट्रेट है, आपका ब्लैक सी रहा और ये आपका सी ऑफ मरमरा रहा, इसे ज्वाइन करता है यहाँ पर आपकी यूरोप और एशिया का हम कह सकते हैं एक तरीके से बाउंड्री भी यहाँ पर क्रिएट करता है। वहीं बात करें आपके दूसरे जो कौन सा था ऑप्शन में आपका कि बाब एल मंदेब। ठीक है जी, अब ये आपका किस चीज़ को कनेक्ट करता है, रेड सी और गल्फ ऑफ एडन को, तो यहाँ पर भी आप करेक्ट देख सकते हैं। फिर आपका कौन सा आया था वहां पर, स्ट्रेट ऑफ गिब्रल्तार, तो यहाँ पर ये किस चीज़ को कनेक्ट करता है आपके एटलांटिक और मेडिटेरियन को। वहीं जो आपकी फोर्थ ऑप्शन थी जो कि हमारी अपनी खुद साउथ एशिया की ही ऑप्शन है, वहां पर आपसे पूछा गया था पाक स्टेट के बारे में, यह रहा आपका पाक बे और ये आपका यहाँ पर जो बे ऑफ बंगाल का एरिया है उसे यहाँ पर कनेक्ट करता है। ठीक है जी, तो काफ़ी सिंपल चीज़ें पूछी गई थी यहाँ पर, आई होप आपने इसको करेक्टली मार्क किया हो। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, फोर्थ क्वेश्चन, कासर से रिलेटेड आपको यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं, पूछा जा रहा है इनमें से कौन कौन सी स्टेटमेंट्स आपकी करेक्ट हैं और उसी के चलते आपको चार कोड्स यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं। पहली स्टेटमेंट देख लेते हैं, कह रहे हैं कासर्स जो हैं आपके वेरी ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स की बहुत ज़्यादा लाइट एमिट करते हैं in far away galaxies that emit jets at radio frequencies. Second में कह रहे हैं कि मोस्ट कासर्स जो रहते हैं आपके वो स्मॉलर रहते हैं देन आर सोलर सिस्टम.
थर्ड में कह रहे हैं they are only found in the galaxies that have super massive black holes जो कि आपके पावर करते हैं इन ब्राइट डिस्क को। ठीक है जी, तो तीन है यहाँ पर स्टेटमेंट्स कासर से रिलेटेड, थोड़ा सोचिए इसके बारे में, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखिए यहाँ पर आपकी फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट ही करेक्ट है, उसी के आधार पर ए ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। कि जो सेकंड स्टेटमेंट में कह रहे हैं कि काफ़ी छोटे साइज के रहते हैं हमारे सोलर सिस्टम से, ये स्टेटमेंट आपकी गलत है, काफ़ी ज़्यादा बड़ा साइज रहता है इनका। ठीक है जी, डिस्कस कर लेते हैं। कंसेप्चुअल एज फैक्चुअल नेचर का क्वेश्चन था। तो कासर्स बेसिकली क्या है, ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स हैं जो कि फार अवे गैलेक्सीज में हम डिटेक्ट करते हैं, जो कि रेडियो फ्रिक्वेंसीज के जेट्स वहाँ पर एमिट करती हैं। ठीक है जी, कासर का मतलब क्या है, क्वासी स्टेलर रेडियो सोर्स की रेडियो फ्रिक्वेंसी जहाँ से एमिट होती है, तो इसका नाम उसी आधार पर यहाँ पर रखा गया है। और जो इनका साइज है वो हमारे सोलर सिस्टम से भी काफ़ी बड़ा है। अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पर एक किलो पारसेक की विड्थ यहाँ पर बताई गई है। क्या रहता है एक पारसेक? तो एक किलो पारसेक आपका three to six zero light years के बराबर रहता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप नोट कर लीजिए इसे। ठीक है जी, तो इन्हें हम यंग गैलेक्सीज के नाम से भी जानते हैं और वैसे कि आपकी लोकेटेड बहुत ज़्यादा दूर है हमसे, हम बहुत काफ़ी समय से इसे ऑब्जर्व भी कर रहे हैं, तो इनका जो नंबर बढ़ता जा रहा है उसकी वजह से साइंटिस्ट भी को उन्हें भी काफ़ी हेल्प मिल रही है यहाँ पर ये प्रेडिक्ट करने में कि हमारा जो यूनिवर्स है वो किस तरीके से यहाँ एक्सपैंड कर रहा है। ठीक है जी, थर्ड में जो आपका स्टेटमेंट जो थी वो यहाँ पर क्लियर होगी। फिर वहीं बात करें आपके फोर्थ पॉइंट में क्या लिखा है कि they are highly active emitting staggering amounts of radiation across the entire electromagnetic spectrum. किस तरीके के दिखते हैं, इस तरीके के आपके ये स्पॉट्स यहाँ पर डिटेक्ट किए जाते हैं। ठीक है, जो कि साइंटिस्ट ने यहाँ डिटेक्ट भी किए हैं। तो इस काफ़ी ज़्यादा इल्यूमिनेटिंग आपके ऑब्जेक्ट्स हैं, तो इंपॉर्टेंट है आपके UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से, prelims पॉइंट ऑफ व्यू से, इससे रिलेटेड जितने भी आपके फैक्ट्स हैं वो आपको पता हो। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, fifth question, peaty marshy soils. अब इससे रिलेटेड आपको यहाँ तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं। पूछा गया है भैया बताइए इनमें से कौन कौन सी इनकरेक्ट है, और उसी के चलते चार कोड्स आपको यहाँ प्रोवाइड किए गए हैं। पहले में कह रहे हैं ये जो सॉइल्स हैं basically they are soils with a large amount of organic matter and considerable amount of soluble salts. Second में कह रहे हैं they are black, heavy and highly acidic. Third में कह रहे हैं they are under paddy cultivation throughout the year. तो ये हैं आपको तीन फैक्ट्स दिए गए हैं पीटी मार्शी सॉइल से रिलेटेड। थोड़ा सोचिए इसके बारे में, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं। इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, ध्यान रखना इस चीज का। तो देखिए यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपकी थर्ड स्टेटमेंट ही इनकरेक्ट है, उसी के आधार पर सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। तो बेसिकली जो है आपकी पीटी मार्शी सॉइल्स हैं, ये कौन सी सॉइल्स रहती हैं, ये आपकी ह्यूमिड रीजन्स में आपकी सॉइल पाई जाती है। And because of the fact कि ये जो आपकी सॉइल है ये आपके वाटर के अंडर रहती है during the rainy season, but जैसे आपकी रेन खत्म हो जाती है, जैसे आपकी बरसात खत्म हो जाती है, तो उसके बाद इसे पैडी कल्टीवेशन के लिए यहाँ पर लगाया जाता है। काफ़ी ऑर्गेनिक मैटर रहता है, considerable amount of soluble salts रहते हैं यहाँ पर, तो इसलिए ये माना भी जाता है कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी उपज भी वहाँ पर देता है। कौन कौन से एरियाज हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट है जहाँ पर आपकी इस तरीके की सॉइल पाई जाती है? केरला हो गया, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल जो कि आपको सुंदरबंस वाला रीजन है पर्टिकुलरली, फिर आपका जो साउथ ईस्ट कोस्ट हो गया तमिलनाडु का, इन रीजन्स में ये यहाँ पाई जाती है। ठीक है जी, ब्लैक कलर की रहती है, हैवी सॉइल है और हाईली एसिडिक रहती है। They are deficient in potash and phosphate. तो ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो कि आपको पीटी मार्शी सॉइल से रिलेटेड पता होने जरूरी हैं। तो ये थे आज के हमारे पांच क्वेश्चंस। I hope आप में से सभी ने यहाँ पर अच्छे से परफॉर्म किया हो, पर जो भी आपका स्कोर रहा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिए और इसी तरीके से रेगुलरली इस इनिशिएटिव को फॉलो करते रहिए। prelims के लिए कुछ ही दिन बचे हैं, जितना ज़्यादा आप रिविजन करेंगे, जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे, उतना ही बेहतर रहेगा आपके लिए, उतना ही कॉन्फिडेंस आप गेन करेंगे, उतनी ही ज़्यादा चीज़ों का आपका रिवीजन भी होता जाएगा। ठीक है जी, अब रिवीजन ही आपके लिए बहुत ही बड़ा एक रामबाण है, चीज़ें रिटेन कर पाएंगे आप तभी जब आप रेगुलरली उसे रिवाइज करेंगे। तो आपकी इस प्रिपरेशन के लिए हमने शुरू की है Pre-Mix रिवीजन सीरीज। डिस्कस कर लेते हैं क्या रहता है इसमें। तीन क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं पुराने Pre-Mix से, एक दिन पहले ही आपको एडवांस में सिलेबस दे दिया जाता है। जो भी इन तीन क्वेश्चंस का करेक्टली आंसर करता है उसे यहाँ पर अमेजॉन गिफ्ट कार्ड मिलता है फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। तीनों क्वेश्चन जो आपके रहेंगे R one, R two and R three, तीनों क्वेश्चंस का एक ही कमेंट में अपनी ईमेल आईडी के साथ आंसर पोस्ट करना है। ठीक है जी, किस तरीके से आप रिवाइज कर सकते हैं पुराने Pre-Mix, तो आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा हमारे प्लेटफॉर्म का, जहां पर हमारे सारे Pre-Mix कंपाइल्ड फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, पीडीएफ भी अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट आप जाके यहां पर एनरोल कर सकते हैं। तो आज का Geography का दिन है, तो Pre-Mix रिवीजन सीरीज आज का शुरू करते हैं, Geography थ्री, तो <clears throat> थर्ड वीक है। पहला क्वेश्चन देखते हैं, with reference to the term pesticide treadmill. आपको कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं, आप बताइए इन स्टेटमेंट्स में से कौन कौन से स्टेटमेंट्स आपकी यहाँ करेक्ट हैं। चार कोड्स आपको प्रोवाइड किए गए हैं, Pre-Mix से ही आपका डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा गया है। करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आर टू में कह रहे हैं कि बताइए इंडियन कोल की कौन कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। तीन सिंपल से पॉइंट्स आपको यहाँ दिए गए हैं, उसी के चलते आपको चार कोड्स यहाँ प्रोवाइड किए गए हैं। तो इन चार कोड्स की मदद से आप बता सकते हैं बहुत इजीली कि कौन कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं हमारे इंडियन कोल की। आर थ्री की ओर बढ़ते हैं, वेस्टर्न कोस्टल प्लेन्स। अब इससे रिलेटेड आपको यहाँ तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं, बताइए इनमें से कौन कौन सी करेक्ट हैं। चार कोड्स आपको यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं। बहुत सिंपल से क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, बट आपका रिवीजन अच्छे से होता रहे तभी हम बेसिक क्वेश्चंस भी यहाँ डिस्कस करते हैं। ठीक है जी, तीनों क्वेश्चंस का अपनी ईमेल आईडी के साथ करेक्ट सीक्वेंस में आप आंसर पोस्ट कीजिए और अपनी जो प्रिपरेशन है इसे इंसेंटिवाइज कीजिए अमेजॉन के गिफ्ट कार्ड से।
कल है आपका हिस्ट्री का दिन, तो कल आपका क्या रहेगा, फरवरी, मार्च और अप्रैल के जो आपके Pre-Mix हैं, जैसे कि हमने आपको बताया डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइडेड है, वहां जाके देखिए, एक बार रिवाइज कीजिए अच्छे से, और इन्हीं से ही रिलेटेड आपसे कल क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और कौन कौन से Initiatives चल रहे हैं हमारे, prelims क्रैश कोर्स चल रहा है जिसमें आपका करंट पोर्शन अगर आपको कवर करना है उसकी भी ऑप्शन अवेलेबल है, स्टैटिको करंट इसकी भी ऑप्शन है हमारे पास, prelims टेस्ट सीरीज जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रिसेंटली हमने all India free mock test भी वहाँ पर लॉन्च किया था संडे को ही, तो काफ़ी अच्छा रिस्पांस वहाँ से मिला है, काफ़ी लोगों ने वहाँ अटेम्प्ट किया और काफ़ी अच्छा स्कोर भी किया है। ठीक है जी, तो इसमें भी आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है, अगर आपको टेन फुल लेंथ टेस्ट लेने हैं, एक बार प्रैक्टिस करनी है, और अगर आपको कॉम्बो कोर्स परचेज करना है तो उसकी भी ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल है। सारी डिटेल्स आप हमारी वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं, हमारे या फिर Toll Free नंबर पे भी कॉल कीजिए अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो, हम हर एक कोशिश करेंगे आपकी हर एक क्वेरी को यहाँ पर रिजॉल्व करने की। तो इसी तरीके से रेगुलरली इस Initiative को फॉलो करते रहिए। दिन के पाँच क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं और आजकल तो आपके फाइव प्लस एट चल रहा है। ठीक है जी, तो इंपॉर्टेंट है आपके prelims के रिवीजन के लिए। So that will be all, all the very best, have a good night.